हेलो, नमस्कार, कैसे हैं आप सभी? बिल्कुल पूरा विश्वास है, आशा है और ईश्वर से प्रार्थना है कि आप स्वस्थ होंगे, खुश होंगे। प्यारे बच्चों, magnet brains Hindi medium में मैं लाली वर्मा आप सभी का दिल से स्वागत करती हूँ, हृदय से स्वागत करती हूँ। साथ ही साथ ये भी कहती हूँ कि आप सभी को समय का सदुपयोग करते हुए, अपने बड़ों का आशीर्वाद प्राप्त करते हुए और Magnet Brains पर बने रहते हुए अपनी शिक्षा प्राप्त करनी है और चलना है अपने पथ पर। बेटा, इसी तरह से आपको ध्यानपूर्वक बने रहना है। सातवीं से बारहवीं तक की ऑनलाइन शिक्षा यहाँ पर प्राप्त होती है, आपके लिए प्रदान की जाती है आपके लिए, तो आपको प्राप्त करना है और धीरे धीरे लक्ष्य की ओर बढ़ना है। यही हमारी शुभकामना है। लेकर आई हूं आज पाठ 21 guru ki seekh के प्रश्न उत्तर। guru ki seekh, आशा करती हूं कि आपने पहला वीडियो देख लिया होगा, पता चल गया होगा कि जो विद्यार्थी गुरु की आज्ञा या समय के महत्व को नहीं समझते, उनके हाथ पछतावा ही रह जाता है, वो हाथ मलते ही रह जाते हैं, वो बस हमेशा ब्लेम करते ही रह जाते हैं, दूसरों पर दोषारोपण करते ही रह जाते हैं। तो समय का महत्व समझना है और अपने गुरुजनों का आदर करना है, उनकी हर एक बात को पत्थर की लकीर मानकर उसका अनुसरण करना है। आइए चलते हैं पहले प्रश्न पर। एक और मैं बात बता दूं, प्रश्नोत्तर आपकी पाठ्य पुस्तक में नहीं है, लेकिन यहां पर कुछ प्रश्नों का निर्माण और उत्तरों का निर्माण किया गया है आपके लिए, तो बड़े ध्यान से इन प्रश्नों को देखिए। बनाया है पाठ से कुछ प्रश्नों को, ताकि आपके अंदर भी प्रश्न निर्माण और उत्तरों के निर्माण की कुशलता का विकास हो सके। ठीक है, पहला प्रश्न है, कौन से शिष्य को महत्वपूर्ण जड़ी बूटियों के बारे में जानकारी प्राप्त हो सकी? पता है ना कि एक बार जंगल गए थे गुरुजी और शिष्य। कुछ शिष्य बंदरों को भगाने में, कुत्तों को भगाने में, उन पर पत्थर बरसाने में अपना समय व्यर्थ करते हैं, और एक शिष्य उनके साथ साथ चला जो पूरे ध्यान से, पूरे पूरे कंसंट्रेशन से गुरुजी के साथ था और गुरुजी की बताई हुई सभी जड़ी बूटियों को उसने ध्यान से देखा। ठीक है, जो शिष्य समय का महत्व समझकर गुरुजी के साथ साथ आगे बढ़े, उन्हीं को जड़ी बूटियों के बारे में जानकारी प्राप्त हो सकी। कहने का तात्पर्य, जब वो जा रहे थे तो कुत्ता भौंकते नजर आए, तो कुत्ते भौंक रहे थे, गुरुजी और शिष्य आगे बढ़ गए और कुछ शिष्य थे कुत्ते पर पत्थर मारने लगे, मिट्टी के ढेले मारने लगे और वहीं पर अपना मतलब समय नष्ट कर दिया।
कुत्तों को मार कर वे आगे जा ही रहे थे कि बंदर आ गया उनके रास्ते में, फिर वो बंदरों को मारने में लग गए, फिर समय बर्बाद हुआ, इतने में शाम हो गई और गुरुजी लौटने लगे। तब जाकर उनको पता चला कि आहा, हमने ये क्या कर दिया, फिर तो अब पछताए होत का जब चिड़िया चुग गई खेत। इसलिए समय रहते हमें अपने सभी कार्य करने चाहिए, अन्यथा पछतावा ही हमारे हाथ में रहता है और पछतावे से हमें कुछ भी प्राप्त नहीं होता। ठीक है, एक और प्रश्न है, नियमित रूप से अपनी दिनचर्या का पालन करने से क्या लाभ होता है? क्या आपने समय का सदुपयोग किया है? क्या आप अपने समय का सदुपयोग करते हुए अपनी दिनचर्या का पालन करते हैं? जैसा मैं आपसे हमेशा कहती हूं कि पढ़ाई कीजिए, मौज मस्ती कीजिए, खेल कूद कीजिए, अपनी मम्मी के कामों में थोड़े छोटे छोटे कार्यों में हाथ भी बटाइए, स्वास्थ्य का ध्यान रखिए और पढ़ाई बहुत अच्छे से कीजिए, वीडियोस ध्यानपूर्वक देखिए। क्या आप इसी तरह से अपनी दिनचर्या का पालन करते हैं? सच्ची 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 जवाब दो मुझे, कमेंट सेक्शन में मुझे चाहिए, बताइए। तो नियमित रूप से अपनी दिनचर्या का पालन करने से क्या लाभ होता है? बड़ी बड़ी बातें तो हम सब करते हैं, लेकिन अपनाते कौन है वो देखिए। जब हम नियमित रूप से समय का सदुपयोग करते हुए अपनी दिनचर्या का पालन करते हैं तो हमारे सारे काम पूर्ण हो जाते हैं तथा भविष्य की योजनाओं का निर्धारण किया जा सकता है। जब हमने आज का काम आज कर लिया तो हम कल के लिए तैयार हो जाएंगे कि अब कौन-कौन सी हमें स्ट्रेटेजी तैयार करना है, क्या हम करेंगे, योजनाएं तैयार कर सकते हैं। और यदि हमने आज का काम कल पर छोड़ दिया तो आज का तो गया ही, कल भी गया। कबीरदास जी का दोहा भी आपने सुना है ना, काल करे सो आज कर, आज करे सो अब, पल में परलय होएगी, बहुरी करेगा कब। इसलिए समय का हमें सदुपयोग करना है। अगला प्रश्न है, गुरु अपने शिष्यों का मार्गदर्शन किस प्रकार करते हैं? गुरु, शिक्षक, टीचर हमेशा उसकी क्या आकांक्षा रहती है, क्या वो चाहता है? वो हमेशा, चाहे वो गुरु के रूप में हो, चाहे शिक्षक के रूप में हो या टीचर के रूप में हो, सभी गुरु, शिक्षक और टीचर यही चाहते हैं कि हमारे शिष्य, हमारे विद्यार्थी, हमारे स्टूडेंट बहुत अच्छे से पढ़ लिख कर वास्तविक जीवन का ज्ञान प्राप्त करके आगे बढ़ते हुए लक्ष्य की प्राप्ति करें और समाज में मान सम्मान प्राप्त करें। यही हमारी कामना रहती है और यही सच्चाई है।
तो देखिए, गुरु अपने शिष्यों का मार्गदर्शन स्वयं के उच्च कोटि के आदर्शों के आधार पर करते हैं, क्योंकि हम जानते हैं एक छोटा सा बच्चा भी जब स्कूल जाने लगता है ना, और यदि कॉपी में मान लीजिए उसकी टीचर ने लिखा आ से अनार, ठीक है, अब उसकी टीचर ने क्या लिख दिया, ये उसकी कॉपी है, ठीक, और उसमें उसने लिखा ये मार्जिन है, और उसने लिख दिया इस तरह से आ से अनार, ठीक है बेटा, ऐसे ही आपको घर से बनाकर लाना है। अब पेज उसने पलटा, अगले पेज पर वो गया और बैठा अपनी पेन और कॉपी हाथ में लेकर। अब उसका हाथ कहीं ऐसा जा रहा है, कहीं ऐसा जा रहा है, कैसा भी जा सकता है। तो उसकी मम्मी ने कहा बताओ मैं बता देती हूँ कैसा लगे। बेटा जरूरी नहीं आप ऐसा लिखो, आप ऐसा लिख दो, आप जल्दी से ऐसा लिख दो। नहीं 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 मम्मी, मेरी टीचर ने जैसा बताया मैं वैसा ही लिखूंगा, आप गलत बता रहे हो। ऐसा कहते हैं बच्चे। बच्चे अपने हाथों से ही अपना काम पूरा करना चाहते हैं। हम कभी-कभी अत्यधिक लाड़ दुलार के कारण हम अब उनका काम करने लगते हैं और फिर बड़े होकर जब उनकी आदत ऐसी बन जाती तो हम अपने बच्चों पर दोषारोपण भी करने लगते हैं कि खुद का काम खुद क्यों नहीं करते। भाई हमने ही उनकी कलम उनके हाथ से ले ली ना, तो यहाँ पर पेरेंट्स को भी ये ध्यान देना होगा, ठीक है। कहने का तात्पर्य कि जिस तरह से टीचर बोलती हैं, चलती हैं, छोटे-छोटे बच्चे उनको बहुत ऑब्जर्व करते हैं, बड़े भी करते हैं, छोटे बच्चे भी बहुत ऑब्जर्व करते हैं कि हमारी टीचर किस तरह से कपड़े पहनती है, कैसे हमसे बात करती है। उसी तरह से जैसे मैं यदि अपनी बात बताऊं तो छोटे में हमारी एक टीचर थी, मैं साड़ी पहनकर उनके जैसे चलने की कोशिश करती थी, ये मेरे पेरेंट्स मुझे बताते हैं। फिर मैं उनकी तरह पढ़ाने की कोशिश करती, हम्म ऐसे नहीं ऐसे करो। और बचपन से ही मेरी टीचर बनने की ही इच्छा रही है और ईश्वर की कृपा से वो पूरी भी हुई। तो कहने का तात्पर्य यह है कि टीचर, शिक्षक या गुरु अपने उच्च आदर्श रखना है उसको, क्योंकि उसका अनुसरण किया जाता है विद्यार्थियों द्वारा। गुरु अपने शिष्यों का मार्गदर्शन स्वयं के उच्च कोटि के आदर्शों के आधार पर करते हैं। अच्छी भाषा का प्रयोग करना है, क्योंकि प्रत्येक शिष्य अपने गुरुओं का अनुसरण करता है, उनके पदचिन्हों पर चलता है और अपने लक्ष्य की ओर अग्रसर होता है। इस तरह से एक मार्गदर्शक की भूमिका भी गुरु ही निभाते हैं। अगला है, गुरु की महिमा का बखान करते हुए कोई दोहा लिखिए। अब गुरु की महिमा का बखान करते हुए कौन सा दोहा लिखेंगे हम?
जिसमें गुरु की महिमा का बखान हो। सोचिए, कबीरदास जी का दोहा है, गुरु गोविंद दोऊ खड़े काके लागू पाए, बलिहारी गुरु आपने गोविंद दियो बताए। कि गुरु और गोविंद जब दोनों खड़े हैं तो हमें किसके पांव छूना चाहिए? हमें गुरु के पांव छूना चाहिए, ऐसा कबीरदास जी ने कहा है। क्यों? क्योंकि गुरु ने ही हमें गोविंद के बारे में बताया, सृष्टि के बारे में बताया, सत्य का ज्ञान कराया, वास्तविकता से परिचित करवाया। तो गुरु ही ईश्वर से भी अधिक सम्मानी है, क्योंकि गुरु के माध्यम से ही हमें ईश्वर के बारे में जानकारी प्राप्त हो सकी। अगला है, गुरु और शिष्य का रिश्ता कैसा होता है? दोहे के उदाहरण के माध्यम से बताइए किस तरह का रिश्ता होता है। जो गुरु हमेशा अपने शिष्यों को डांटते हैं, क्या वो बुरे बुरे गुरु होते हैं? जो टीचर हमेशा हमेशा मतलब किसी बात पर यदि अपने स्टूडेंट को, शिष्य को डांट रहे हैं, क्या वो गुरु या शिक्षक बुरे हैं? ये टीचर अपने बच्चे को उसकी कमियों पर डांट रही है, गलतियों पर, मिस्टेक्स पर डांट रही है, तो क्या वो टीचर अच्छी नहीं है? नहीं बेटा, वो टीचर बहुत अच्छी है। क्यों? देखिए कबीरदास जी ने क्या कहा है, दोहा लिखा है, गुरु कुम्हार शिष्य कुंभ है, गड़ी गड़ी काड़े खोट, अंतर हाथ सहार दे, बाहर बाहे चोट। कहने का तात्पर्य है कि कबीरदास जी ने उपर्युक्त दोहे में गुरु का महत्व समझाया है। कबीरदास जी कहते हैं कि गुरु कुम्हार है और शिष्य मिट्टी के कच्चे घड़े के समान है। गुरु भीतर से हाथ का सहारा देकर बाहर से चोट मारकर साथ ही शिष्यों की बुराई को निकालते हैं। यदि गुरु ने, टीचर ने आपको डांटा तो वो आपकी भलाई के लिए डांटा, इतना समझ लीजिए। कभी उस बात को दिल पर मत लीजिए, दिमाग से सोचिए कि क्यों, अच्छा इस कारण से जरूर आपका भला होगा। ठीक है, तो गुरु ही शिष्य के चरित्र का निर्माण करता है। गुरु के अभाव में शिष्य एक माटी का टुकड़ा ही होता है, जिसे गुरु एक घड़े का आकार देते हैं, उसके चरित्र का निर्माण करते हैं। सदगुरु ही शिष्य की बुराइयों को दूर करके संसार में सम्मानीय बनाते हैं। इसलिए गुरु के कठोर वचनों को कभी अपने दिल में मत लेना और कभी ये मत कहना कि हमें ये टीचर डांटती रहती। बेटा मुझे याद आती हैं मेरी बचपन की बातें, जब मैं हॉस्टल में रहा करती थी तो टीचर सुबह सुबह पाँच बजे, सर्दी हो गर्मी हो बारिश में, उठो चलो दौड़ने जाना है। लगता था यार ये क्या है, लेकिन आज आज लगता है thanks to हमारे गुरुजी, हमारे टीचर्स, जिन्होंने हमें समय की महत्ता समझाई, जिन्होंने हमें नियमित रूप से जीना सिखाया, जिसके बलबूते पर परिणाम स्वरूप हम आज आपके समक्ष हैं। तो गुरु गुरु ही होता है, हमें उसकी बातों को या डांट को कभी भी बुरा नहीं मानना है।
आशा करती हूं प्रत्येक प्रश्न को ध्यानपूर्वक सुनकर उत्तरों को आपने अपने हृदय में बसाया है, आत्मसात किया है। तो समय का महत्व, गुरु की महत्ता, टीचर्स का सम्मान, बड़ों का आदर, ये सब कुछ हमें करना होगा, तभी हम एक सम्मानीय व्यक्ति बन पाएंगे और समाज में सम्मान प्राप्त कर पाएंगे। इन शुभकामनाओं के साथ नमस्कार, मिलती हूं अगले वीडियो में। Thank you so much.